देश भर के कई राज्यों में लाउडस्पीकर को लेकर बहस जारी है। घमासान बढ़ता ही जा रहा है। जहां एक तरफ maharashtra से शुरुआत हुई लाउडस्पीकर पर अजान पड़ने को लेकर, वहीं इस विवाद को देश भर के कई राज्यों में भी देखा जा रहा है। मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश में देखने को मिल रहा है कि कैसे पॉलिटिशियंस इसके खिलाफ खड़े होते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं अब ये मामला बिहार तक भी पहुंच गया है। बिहार से बिहार के सीएम नीतीश कुमार ने लाउडस्पीकर पर हाल ही में बयान जारी किया है। वहीं तेजस्वी यादव ने भी अपनी बात रखी। इतना ही नहीं, शाहनवाज हुसैन ने भी इस लाउडस्पीकर विवाद को लेकर अपनी बात रखी है। बात की जाए maharashtra के बारे में तो maharashtra से लाउडस्पीकर विवाद शुरू हुआ। मनसे के चीफ raj thackeray ने अल्टीमेटम दे दिया उद्धव ठाकरे को। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को अल्टीमेटम दिया कि 3 मई तक अगर लाउडस्पीकर नहीं हटाए जाते हैं तो वह भी मंदिरों में जाकर हनुमान चालीसा का पाठ पढ़ेंगे। वह भी लाउडस्पीकर पर हनुमान चालीसा का पाठ पढ़ेंगे अपने कार्यकर्ताओं के साथ। और इस अल्टीमेटम के बाद अब raj thackeray कई फैसले लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल NEXT9NEWS में। मैं आपकी होस्ट प्रांशु राठौर आपको बताने जा रही हूं आगे की अपडेट्स के बारे में। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने हाल ही में raj thackeray पर किस तरीके से निशाना साधा, उन्होंने सवाल खड़ा किया कि आखिरकार जब बाबरी मस्जिद का विवाद चल रहा था, जब बाबरी मस्जिद को ढहाया गया, उस वक्त raj thackeray कहाँ थे? इस तरीके से उन्होंने सवाल खड़े कर दिए। लेकिन इस विवाद के बीच raj thackeray किस तरीके से एक और फैसला लेते हुए दिखाई दिए। दरअसल हम बात कर रहे हैं 1 मई के बारे में। 1 मई को औरंगाबाद में raj thackeray रैली निकालने जा रहे हैं और इस रैली से पहले उन्होंने क्या बड़ा फैसला लिया है, किस तरीके से शानदार रैली के लिए वह आगे बढ़ते हुए दिखाई दिए हैं। दरअसल आपको बता दें कि पुणे पहुंच चुके हैं raj thackeray, संभाजी महाराज की समाधि के दर्शन किए हैं उन्होंने। यहां पर पहुंचने के बाद उन्होंने पूजा पाठ किया है। तो वहीं कल सुबह 1 मई की सुबह औरंगाबाद में रैली निकालेंगे। लेकिन इस रैली के लिए किस तरीके की प्रिपरेशन जारी है, चलिए बताते हैं इस रिपोर्ट के जरिए और दिखाते हैं raj thackeray को जब वह संभाजी महाराज की समाधि पर पहुंचे।
maharashtra की सरकार मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को अल्टीमेटम देने के बाद अब मनसे के चीफ raj thackeray पहुंच गए हैं पुणे। जी हां, शनिवार को पुणे पहुंचे raj thackeray छत्रपति संभाजी महाराज की समाधि पर श्रद्धांजलि देने के बाद उन्होंने 400 वाहनों के साथ औरंगाबाद का रुख किया है। आपको बता दें, औरंगाबाद में raj thackeray को 16 शर्तों के साथ सभा करने की परमिशन मिली है। सभा स्थल पर सभी तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। वहीं raj thackeray के बेटे इन तैयारियों को लेकर काफी ज्यादा अहम फैसले ले रहे हैं। सभी तैयारियों पर वह बखूबी ध्यान दे रहे हैं। वहीं इसी के साथ साथ आपको बता दें कि इस रैली के बाद LaudspeakerVivad में raj thackeray और भी अहम फैसले ले चुके हैं। 3 मई को महाआरती करेंगे और लाउडस्पीकर भी बजाएंगे। वहीं raj thackeray 5 मई को अयोध्या भी जा सकते हैं। कहा जा रहा है कि raj thackeray लखनऊ में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मुलाकात भी कर सकते हैं। आप सभी ने देखा जाना कि उद्धव ठाकरे सरकार को अल्टीमेटम देने के बाद अब raj thackeray पूरी तरीके से तैयार हैं। वहीं अब ये भी दावा किया जा रहा है कि 3 मई को वह महाआरती करेंगे हनुमान चालीसा की। यहाँ रिपीट, वहीं ये दावा भी किया जा रहा है कि 3 मई को महाआरती की जाएगी और इसके बाद वह अपने कार्यकर्ताओं के साथ हजारों की तादाद में अपने कार्यकर्ताओं के साथ अयोध्या के लिए भी रवाना हो सकते हैं। इस रिपोर्ट में इतना ही। तब तक के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।